सब्सक्राइब करें मेरे channel super technology. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएं।
Welcome to my channel super technology. मेरा नाम मनदीप दुल्ट। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं कि अगर आप बीएसएनएल यूजर हो, मींस आपके पास बीएसएनएल का लैंडलाइन कनेक्शन है या फिर बीएसएनएल का फाइबर कनेक्शन है, तो आपने yuppTV स्कोप के under Zee TV, yuppTV, SonyLIV, Voot की ऐप्स को 30 Days के लिए फ्री में कैसे यूज़ करना है, कैसे प्लान को एक्टिवेट करना है, कैसे ऐप्स को इंस्टॉल करके एक्टिवेट करना है, ये सभी देखने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक।
दोस्तों, मेरे पास आज मॉर्निंग में एक लिंक रिसीव हुआ जिसमें लिखा है ही BSNL user get free premium OTT SonyLIV, Zee5, Voot and YuppTV plus unlimited movies, series and live sports. तो यहाँ पे लिंक अवेलेबल है। दोस्तों, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ पे क्लिक करके इस लिंक को ओपन कर सकते हो। अभी यहाँ पे मैं इस लिंक पे क्लिक कर रहा हूँ। उसके बाद आपने यहाँ ओपन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपने ब्राउज़र को सिलेक्ट करना है। जैसे आप ब्राउज़र को सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे शो हो जाएगा BSNL cinema plus start free trial. दोस्तों, यहाँ पे शो हो रहा है 300 channels, live entertainment kids, 8000 popular movies, 500 TV series, 100 plus original TV shows. तो दोस्तों, आपने यहाँ फ्री ट्रायल पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पे आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपके पास लैंडलाइन नंबर मीन्स आपके पास फाइबर का कनेक्शन होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसे यूज़ कर सकते हो। दोस्तों, डिटेल्स एंटर करने के बाद आपने कोड एंटर करना है, जो भी आपको यहाँ पे कोड शो हो रहा है। एंड साथ में यहाँ पे शो हो रहा है enjoy 30 days free subscription to unlimited entertainment, your subscription will be auto renew post the free trial, you may cancel the subscription any time. दोस्तों, सब्सक्रिप्शन ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगी 30 Days फ्री ट्रायल के बाद, लेकिन आप किसी भी टाइम कैंसिल कर सकते हो। दोस्तों, जल्दी मैं वीडियो लेके आऊँगा कि अगर आप प्लान को डीएक्टिवेट करना चाहते हो तो कैसे करना है। आपने यहाँ सबमिट पे क्लिक करना है। दोस्तों, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके कनेक्शन के साथ रजिस्टर्ड है। दोस्तों, आपने यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देना है, फिर से सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन के डिटेल्स शो हो जाएंगी, रेफरेंस नंबर। उसके बाद आपने ऐप्स को इंस्टॉल करना है। yuppTV scope entertainment pack, तो आपने yuppTV स्कोप आपको इंस्टॉल करना जरूरी है। उसके बाद आप yuppTV, Zee5, Sony and Voot app को इंस्टॉल कर लेना। पहले यहाँ पे मैं yuppTV स्कोप को इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो आपने प्ले स्टोर ओपन करना है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी एलईडी में प्ले स्टोर अवेलेबल है तो प्ले स्टोर के थ्रू आप ऐप्स डाउनलोड करके अपनी टीवी में, एलसीडी में या एलईडी में भी देख सकते हो। लेकिन उसके लिए आपने अलर्ट रहना कि सेम ईमेल आईडी के साथ प्ले स्टोर में लॉगिन करना है जो अभी हमने रजिस्टर करते टाइम एंटर की थी। तो यहाँ पे मेरी सेम ईमेल आईडी जो हमने वहाँ पे एंटर की थी। एंड यहाँ पे सर्च करना है yuppTV स्कोप, इंस्टॉल कर लेना है। पहले हम सभी ऐप्स को इंस्टॉल कर लेते हैं।
तो अभी यहाँ पे मेरे पास सभी ऐप्स इंस्टॉल हो गई हैं। दोस्तों सबसे पहले आपने yupptvscope को ओपन करना है, उसके बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देना है। आफ्टर दैट आपने लैंग्वेज चूज़ करनी है, जो भी आपकी प्रेफर्ड लैंग्वेज है। आफ्टर दैट आपने लेफ्ट टॉप पे क्लिक करना है एंड साइन इन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है जिस नंबर के साथ आपने रजिस्टर्ड किया था एंड गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपके पास यहाँ पे ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगा। आपने लैंग्वेज चूज़ करनी है जिस लैंग्वेज को आप प्रेफर करते हो। आप यहाँ पे डायरेक्ट लाइव टीवी पे क्लिक करके लाइव टीवी देख सकते हो। दोस्तों यहाँ पे सभी टीवी चैनल्स अवेलेबल हैं। अगर आप कैटेगरी वाइज देखना चाहते हो एंटरटेनमेंट, किड्स, म्यूजिक, न्यूज़, तो आप कैटेगरी वाइज भी देख सकते हो। तो अभी यहाँ पे मैं जैसे इस टीवी चैनल को प्ले करके देखता हूँ।
प्लस दूर से फ्लॉलेस, पास से ब्लैक हेड्स, पर फेस वॉश से they don't गो।
दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके नेक्स्ट चैनल पे भी विजिट कर सकते हो।
सिर्फ
तो इस टाइप से आप चैनल्स को देख सकते हो।
दूसरे की हंसी को,
दोस्तों अभी यहाँ पे मैं वाईफाई को डिसेबल करूँगा एंड मोबाइल इंटरनेट के साथ कनेक्ट करके देखूंगा, क्योंकि मेरे पास बीएसएनएल का सिम नहीं है।
भर के नमी को। ये जो पल है इसे छू लो, वो जो कल है उसे है, इसे छू लो, वो जो कल है।
हम देखें कि दूसरे ऑपरेटर के थ्रू प्ले होगा या नहीं होगा। दोस्तों यहाँ पे सिर्फ आपका लॉगिन होना कंपलसरी है।
And get ready to dazzle. Colgate Visible White. Whitens teeth पहली ही ब्रशिंग से।
बीएसएनएल के साथ आप किसी भी ऑपरेटर के थ्रू यूज़ कर सकते हो।
Dazzle white, dazzle right. एक
दोस्तों नेक्स्ट आपके पास यहाँ पे ऑप्शन शो होगी कैचअप की, मूवीज़ की, टीवी शोज़ की।
अभी आपने मेरा स्टाइल देखा ही कहाँ है। नया सनसिल्क थिक।
अभी हम yuppTV को ओपन करेंगे, स्टार्ट वाचिंग पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही हम यहाँ लेफ्ट टॉप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी साइन इन की ऑप्शन आएगी। तो आपने मोबाइल नंबर एंटर करना है जिसके साथ रजिस्टर्ड किया है, गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है एंड वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। अभी आप यहाँ पे किसी भी चैनल को एक्सेस कर सकते हो, देख सकते हो, live TV, catch up TV, TV shows. तो आप yuppTV को भी फ्रीली देख सकते हो 30 Days के लिए। उसके बाद आई थिंक आपको वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। दोस्तों अभी हम यहाँ पे zee5 को ओपन करेंगे। Zee5 को ओपन करने के बाद आपने मोर पे क्लिक करना है। मोर पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ लॉगिन और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपने अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है, प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपने यहाँ लॉगिन विद ओटीपी पे क्लिक करना है, आपको ओटीपी रिसीव हो जाएगा। ओटीपी एंटर करने के बाद आपने वेरीफाई पे क्लिक करना है, आपका यहाँ पे zee5 में भी साइन इन हो जाएगा। दोस्तों इसी टाइप से आप सभी ऐप्स में साइन इन कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं Voot को ओपन कर रहा हूँ, Voot में भी आपने यहाँ पे फ़ोन नंबर एंटर करना है एंड यहाँ फॉरवर्ड पासवर्ड पे क्लिक कर देना है, तो आपको यहाँ पे ओटीपी रिसीव हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आपने पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, सेव पे क्लिक कर देना है।
तो आपका यहाँ पे वी रूट में भी साइन इन हो जाएगा। दोस्तों इस टाइप से आप सभी ऐप्स में साइन इन कर सकते हो।
दोस्तों अगर आपकी किसी भी एप्लीकेशन के रिलेटेड कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for latest updates.